नमस्ते जी, नमस्ते, होप you doing well. तो आज की चर्चा का विषय, कुछ भी और कोई भी आपका नहीं है। उदाहरण के तौर पे सबसे पहले कहते हैं मेरी गाड़ी है। मेरी गाड़ी है, एसेंशियली क्या वाकई में आपकी है? रात को जिसके हाथ चाबी लग गई उसके साथ चल देगी। एसेंशियली स्पीकिंग आपकी गाड़ी नहीं है, जिसके हाथ में उसकी चाबी है वो उसकी गाड़ी टेम्परेरली हो जाती है। Go back to your school right now, if you go back to your school तो होगा क्या, जिस कैंटीन, जिस क्लासरूम को आप अपना कहते थे वहाँ पे कोई नन्हे मुन्ने बच्चे बैठे हुए हैं और आपको अंकल आंटी कह देंगे कि अंकल है कहाँ, कौन आ गए, चलो जी चलो, ये तो अब हमारा क्लासरूम, तो वो भी आपका नहीं। एसेंशियली स्पीकिंग जब हम कहते हैं कि जी वो जी मेरे को वो छोड़ गई, वो तो वो मेरी थी, पैदा हुए थे तब आप साथ लेकर आए थे उनको, या जब जिस संसार को छोड़कर जाएंगे तो साथ लेकर जाएंगे, वो भी आपके नहीं है। एसेंशियली स्पीकिंग कोई भी चीज़, फॉर एग्जांपल जिस फ़ोन पे मैं शूट कर रहा हूँ, मैं बाहर जाता हूँ, वो तीन छिनैये आएंगे स्कूटी पे, वो ब्लॉन्ड ब्लॉन्ड बाल करके, पर्पल बाल करके, इतनी छोटी सी पैंट पहन के, पाँच ग्राम ये लड़के होंगे, पाँच ग्राम के होंगे, मतलब बहुत पतले सुकड़े से होते हैं, लेके फ़ोन चले जाएंगे। एक बारी तो हो भी चुका है मेरे साथ ये, तीन चार साल पहले की बात है। तो एसेंशियली स्पीकिंग क्या वो फ़ोन मेरा है? नहीं है। लाइफ का दूसरा सिनोनिम ही लॉस है। As you grow older you will start realizing this. बाल उड़ेंगे, बाल चले जाएंगे, जाने हैं ही। शरीर starts to lose its muscle mass, वो भी आपका नहीं। इवेंचुअली तो एक दिन शरीर भी छोड़ना है, क्योंकि शरीर भी आपका नहीं। आपकी केवल एक ही चीज़ है इस संसार में, उसका नाम है आत्मा। वो आपकी अपनी है, केवल और केवल उसी से एसोसिएटेड है। और सारे हिंदुस्तान या भारत की जो सारी अध्यात्म सारी इसी के अध्ययन पे टिकी हुई है, इसी एक ही चीज़ के जो आपके पास। थोड़े से और उदाहरण लेते हैं, मैंने थोड़ी सी चीज़ें लिखी हुई हैं ताकि मेरे कोई पॉइंट इम्प्रॉम्प्टू में मिस आउट ना हो जाए। सिंपल बात है कि फॉर एग्जांपल हम कहते हैं जी घर या कोई बिल्डिंग का एग्जांपल ले लीजिए। आज से जस्ट दो महीने पहले मैं किसी और प्रेमिसेस में बैठता था, वहाँ पे मेरी ग्यारह साल के बाद लीज एक्सपायर हुई, उन्होंने हमें भेज दिया। बिल्डिंग हमारी नहीं है। या मान लेते हैं कि इस मकान में है, मान लेते हैं आपने वो मकान किसी और को बेच दिया एंड then उसने पूरा उसको रीडू करा, उसका सारा गेटअप वेटअप बदला और अब वो वहाँ पे रह रहा है। अब आप उस मकान में वापस जाएंगे कि अरे मैंने तो इतने साल यहाँ काटे थे, ये तो मेरा होना चाहिए, वो भी आपका नहीं है। एसेंशियली स्पीकिंग सब कुछ टेम्प्रेरी है। मृत्यु तो केवल नाम से बदनाम है। जीवन में कुछ भी, कुछ भी एज इन कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु या कोई भी जिससे आप बहुत ज़्यादा अटैचमेंट लगाए बैठे हैं, इवेंचुअली आपका नहीं है।
वो कह रहे जी इसका तो, तो कोई सोल्यूशन, क्योंकि देखिए अगर आप प्यार को भी बहुत बहुत बारीकी से देखें, जो नॉर्मल एवरीडे प्यार है वो मालकियत की सारी लड़ाई है कि मैं इसका स्वामी हूँ, ये मेरी है, ये मेरा है। इवेंचुअली ब्रेकअप के टाइम पे क्या छूटता है? बेसिकली वो जो आंसू हैं, वो जो रोना धोना है, वो क्या है? और उसके बाद जब नई रिलेशनशिप बना लेते हैं तो किसी और को आप अपना बना लेते हैं। तो सारी की सारी होड़ ये है कि you just want to get attached to things, and the more and more attachments, the more and more when the time comes to sever your attachments, जब काटी जाएंगी वो अटैचमेंट्स, उतना ही ज़्यादा दर्द होगा। ये तो सिंपल सी बात है। तो जब मैं ये सब बोल रहा हूँ तो एज इफ क्या बोलते हैं, I haven't gone through these phases, I have, and eventually everyone has to. And it's not that my, you know, if, if I've gone through these phases and oh, it's over, as in uh, these lessons keep, yeah, I've become immune to all of this. नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो सब बेकार की बातें बोलने की। लेकिन all of these insights can help us cope with life a little bit better, which is primarily the purpose of these sessions. तो खैर वापस जाएं कॉलेज में और उसी कैंटीन और उसी क्लासरूम में जाके बैठे हैं जो जिस पे मालकियत थी आपकी। फॉर एग्जाम्पल जब मैं फैकल्टी ऑफ लॉ में था तो हमें लगता था हाँ ये तो सब हमारा है। आज जाएंगे तो वो कह रहे जी भाई साहब वो बिल्डिंग, कह रहे जी कोई बिल्डिंग आपको कोई हाथ डाल के थोड़े ना आएगी कि वो मेरे सर आए हैं पुराने वाले, कि यहीं पे ये बैठता होता था टोपलू और क्लास में बैठ के सो जाता था। ज़्यादातर कोई भी चीज़ आपकी नहीं है, ये बात तो दिमाग में निकल लगा लीजिएगा। Eventually as you get older, आप अपने दोस्त याद करिए जो चौथी पांचवी क्लास में थे, कहाँ है वो सारी जनता, कहाँ है? एक्सेप्ट बारिंग एक्सेप्शंस हटा दीजिएगा, एक या दो जिनको आप जानते हैं। स्कूल में तो आप पूरी पलटन को जानते थे, आज कहाँ है वो लोग? नहीं है, क्योंकि आपके नहीं है। It's as simple as that. मात्र एक या दो लोग ही रह जाएंगे। कॉलेज में से आप पूरे के पूरे फौज को जानते होंगे। How many can you possibly keep in touch with? Everything changes. So life is all about transitions and losses. Eventually you end up losing your relatives. Eventually when you get into this 40-45 wala phase, you will see the celebrities that you used to look up to, all of them will start vanishing from the world. Everything that you are associated with, you will have to lose eventually, one day. Whether it's, uh, one's own very personal family, one's teachers, one's very close friends, maybe in some cases people even lose their children. बहुत बहुत ज़्यादा टफ एक्सपीरियंसेस हैं, लेकिन है तो सही, क्योंकि नेट नेट कुछ भी और कोई भी आपका नहीं। केवल एक चीज़ है, वो है आत्मा, जो कि एसेंशियली आप ही हैं। और इवेंचुअली जब आपकी आइडेंटिटी घुलेगी इस बारी, मृत्यु तो आनी है, केवल और केवल वही चीज़, वही आप हैं, वही आगे जाएगी। ये सारी अध्यात्म की कोर एक तरह से है कि जो चीज़ साथ में जाए या जो चीज़ आप ही हैं, खैर वो साथ में क्या जाएगी, वो खुद ही एक तरह से आप ही हैं, उस पर काम किया जाए फिर, क्योंकि नेट प्रॉफिट सबसे ज़्यादा वही है। नेट प्रॉफिट एज इन सबसे ज़्यादा एक तरह से इंसान की जो योनि मिली है उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा फिर उसी पे काम करने का है, तो काफ़ी लोग कर लेते हैं। ठीक है जी। So moral of the story, moral of this entire pravachan is कि try not to get attached as much as you can. Attachment तो होगी, मेरे लिए बोलना जाना I don't get attach ये वो है। Try not to get attached as much as you possibly can, because know that this thing will go. Once you have accepted it, जब डिटैचमेंट का समय आएगा, जब उस चीज़ को आपकी ज़िंदगी से काटने का समय आएगा, तो perhaps you will accept it a lot better and you will be able to, you will be able to cope up with it a lot better. Just like your crushes from 9th standard, 10th standard, 11th standard, mostly जा चुके हैं। Very rarely does it happen कि कोई अपने स्कूल से आशिकी लड़ा रहा होता है और उसके साथ ही उसकी शादी होती है, बच्चे होते हैं, then they lead a family together. मतलब होते हैं, केसेस होते हैं, बट मेजॉरिटी का doesn't work out like that. जैसा कि mostly I think mostly people go through this, this phase and everyone pretty much has to. Alright, now I will see you in the next session. Take very good care of yourself. Bye.